इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो आपका क्लास 11 है, क्लास 11 में जो कि आपका Jac Board का 2022 में एग्ज़ाम होने वाला है Economics का, यानी कि अर्थशास्त्र का, तो इसमें जो आपका 40 नंबर का एग्ज़ाम होगा और डेढ़ घंटा यानी कि एक घंटा तीस मिनट आपको समय दिया जाएगा। तो इसमें मैं आपको जो है कि मॉडल प्रश्न सेट टू बताऊंगा, सेट टू सेट टू का ही सोल्यूशन बताऊंगा। और जो मॉडल पेपर है इससे क्या है कि इस वर्ष ज़्यादा हद कर करके ज़्यादा अधिकतर करके मॉडल सेट प्रश्न से क्वेश्चन काफ़ी क्वेश्चन उठाए जा रहे हैं। तो चलिए मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि सेट टू का क्वेश्चन और इसका सल्यूशन क्या होना चाहिए। तो देखिए, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि क्वेश्चन नंबर एक में पूछा जा रहा है कि अर्थशास्त्र जीवन के सामान्य कारोबार के संबंध में मनुष्य का अध्ययन है, यह कथन किस अर्थशास्त्री का है। तो इसमें जो है कि आपका सही आंसर हो जाएगा अल्फ्रेड मार्शल, यानी कि ऑप्शन बी, ये आप टिक कर लेंगे। फिर आपका क्वेश्चन नंबर दो है कि आर्थिक समस्या क्यों उत्पन्न होती है। तो आर्थिक समस्या जो है कि संसाधनों की दुर्लभता के कारण उत्पन्न होती है, यानी कि ऑप्शन डी सही हो जाएगा। फिर आपका क्वेश्चन नंबर तीन है कि निम्नलिखित में से कौन एक सांख्यिकीय आंकड़ा नहीं है। तो इसमें देखिए कि सांख्यिकीय आंकड़ा नहीं है उसको बताना है। तो इसका आपका सही आंसर डी हो जाएगा, यानी कि भारत में बाढ़ से हर वर्ष कई लोग बेघर हो जाते हैं, ये जो है कि आपका सांख्यिकीय आंकड़ा नहीं है, आप इसमें डी को टिक कर लेंगे। फिर आपका क्वेश्चन नंबर चार है कि शब्द यानी कि स्टैटिक की उत्पत्ति किस लैटिन शब्द से हुई है। तो इसमें जो है कि आपका सही आंसर हो जाएगा सी, यानी कि स्टेटस से हुई है। इसका उत्पत्ति जो है कि स्टेटस से हुई है, इसमें आप ऑप्शन सी को टिक कर लेंगे। फिर आपका क्वेश्चन नंबर पाँच में पूछा जा रहा है कि सभी समस्याओं की जड़ है। इसमें जो है कि डॉट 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 दिया हुआ है, यहाँ पे क्या भरा जाना चाहिए जो कि सभी समस्याओं की जड़ है। तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा बी, यानी कि अभाव। अभाव जो है कि सभी समस्याओं का जड़ है, अभाव नहीं ज़्यादा व्यक्त करना चाहिए। फिर आपका क्वेश्चन नंबर छः है कि निम्नलिखित में से चर का एक उदाहरण है। इसमें जो है कि जो आपका ऑप्शन दिया हुआ है चार्ट है, इसमें से चर का उदाहरण कौन है। तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा सी, यानी कि राष्ट्रीय आय जो है ये आपका चर का उदाहरण है। फिर क्वेश्चन नंबर सात है कि प्रतिदर्श सर्वेक्षण से क्या लाभ है? प्रतिदर्श जो सर्वेक्षण होता है उससे क्या लाभ है? तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा डी, यानी कि इसमें सभी। जो आपका कम खर्च है ये भी प्रतिदर्श में ही आता है, जो आपका कम प्रगणक की आवश्यकता है ये भी प्रतिदर्श में ही आता है, और कम समय भी प्रतिदर्श में आता है, यानी कि आप इसमें ऑप्शन डी को टिक कर लेंगे, इसमें सभी। फिर आपका क्वेश्चन नंबर आठ है कि इसमें से किस संस्था के द्वारा सामाजिक मुद्दों पर राष्ट्रीय स्तर के लिए सर्वेक्षण किया जाता है? तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय प्रतिदर्श और सर्वेक्षण संगठन, यानी कि ऑप्शन बी। फिर आपका क्वेश्चन नंबर नौ है कि भारत की जनगणना से भारत की जनगणना में किस प्रकार की सांख्यिकीय आंकड़े एकत्रित किए जाते हैं? तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा इस जन्म और मृत्यु दर संबंधित ए भी, और आपका बी भी हो जाएगा, साक्षरता भी हो जाएगा, ऑप्शन सी भी हो जाएगा, जनसंख्या के आकार और संरचना भी हो जाएगा, यानी कि इसमें तीनों सही है। तो आप इसमें ऑप्शन डी को टिक कर लेंगे, इसमें से सभी, इसमें से जो कि सभी है ये सब सही है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर आपका क्वेश्चन नंबर दस है कि इसमें से किस विधि में उत्तरदाता को प्रभावित किया जा सकता है? तो इसमें जो है कि आपका सही आंसर हो जाएगा सी, यानी कि टेलीफोन सर्वेक्षण से जो है कि उत्तरदाता को प्रभावित किया जा सकता है। ठीक है, आप ऑप्शन इसमें सी को टिक कर लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, ताकि जितना भी मैं इंपॉर्टेंट वीडियो डालूंगा वे आप तक आसानी से पहुंच सके और आपका एग्जाम में किसी प्रकार का दिक्कत ना हो। फिर आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि वर्ग सीमा 60 से 80 का मध्य बिंदु है, यानी कि वर्ग सीमा दिया हुआ है 60 से 80 और इसका मध्य बिंदु क्या होगा? तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा ए, यानी कि इसका मध्य बिंदु जो है कि 70 हो जाएगा। 60 से 80 तो दिया हुआ है, 60 से 80, लेकिन बीच में बच रहा है यानी कि मध्य बिंदु जो बच रहा है 70, तो आप इसमें 70 यानी कि ऑप्शन ए को टिक कर लेंगे। फिर आपका क्वेश्चन नंबर 12 है कि जब आंकड़ों का वर्गीकरण समय के अनुसार किया जाता है तब उस वर्गीकरण को कहा जाता है, यानी कि उस वर्गीकरण को हम लोग क्या कहेंगे? तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा कालानुक्रम, यानी कि समय के अनुसार किया जाएगा तो इसको कालानुक्रम कहेंगे। फिर आपका क्वेश्चन नंबर तेरह है कि चर को सामान्यतः कितने वर्गों में विभाजित किया जाता है? तो चर को जो है कि हमेशा यानी कि सामान्यतः रूप से इसको जो है कि दो वर्गों में व्यक्त किया जाता है, यानी कि इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। फिर आपका क्वेश्चन नंबर चौदह है कि किसी वर्ग में सम्मिलित मदों की संख्या को कहते हैं। तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा आवृत्ति, यानी कि ऑप्शन डी को टिक कर लेंगे। फिर आपका क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि विविक्त चरों के लिए आंकड़ों का वर्गीकरण डॉट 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 कहलाता है। तो इसमें जो है कि क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आपका सही आंसर हो जाएगा सी, यानी कि बारंबारता सारणी कहलाता है। आप इसमें सी को टिक कर लेंगे। फिर आपका क्वेश्चन नंबर सोलह में पूछा जा रहा है कि अंक गणितीय रेखाचित्र को और किस नाम से जाना जाता है। तो इसमें जो है कि आपका सही आंसर हो जाएगा ए, यानी कि काल श्रेणी आलेख के नाम से जाना जाता है। जो अंक गणितीय रेखा चित्र होता है उसको काल श्रेणी आलेख के नाम से जाना जाता है। फिर आपका क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि बारंबारता बहुभुज किससे व्युत्पन्न होता है। तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा आयत चित्र, यानी कि बारंबारता बहुभुज जो होता है आयत चित्र से व्युत्पन्न होता है। आप इसमें ऑप्शन ए को टिक कर लेंगे। फिर आपका क्वेश्चन नंबर देखिए अठारह में क्या पूछा जा रहा है। इसमें पूछा जा रहा है कि एक अच्छी सारणी में क्या सम्मिलित होता है, यानी कि कोई एक अच्छी सारणी है इसमें क्या सम्मिलित होता है। तो इसमें जो है कि आपका सही आंसर हो जाएगा तीनों, यानी कि ऑप्शन ए भी सही हो जाएगा, बी भी सही हो जाएगा और सी भी सही हो जाएगा। यानी कि सारणी संख्या, शीर्षक एवं उपशीर्षक, अवशीर्षक, अवशीर्ष, यानी कि तीनों सही है, इसलिए हम लोग इसको टिक करेंगे ऑप्शन डी, यानी कि इसमें सभी सही है। फिर आपका क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि आंकड़ों की अमूर्तता कम करने तथा उसे अधिक मूर्त व आसानी से समझने योग्य बनाने के लिए आंकड़ों के प्रस्तुतिकरण की कौन सी विधि उपयुक्त होगी। तो इसमें जो है कि आपका सही आंसर हो जाएगा सी, यानी कि आरेख जो है कि उपयुक्त होना चाहिए। फिर आपका क्वेश्चन नंबर बीस है कि आंकड़ों के प्रस्तुतिकरण के लिए ज्यामितीय आरेख के अंतर्गत आता है। जो ज्यामिति आरेख होता है उसके अंतर्गत क्या आता है। तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा बी, यानी कि ट्वेंटी क्वेश्चन नंबर, बीस क्वेश्चन नंबर का ऑप्शन बी, यानी कि बारंबारता बहुभुज हो जाएगा। फिर आपका क्वेश्चन नंबर इक्कीस में पूछा जा रहा है कि मलमल किस वस्त्र का एक किस्म है। मलमल जो है कि किस वस्त्र का एक किस्म है। तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा सी, यानी कि सूती वस्त्र का जो है कि यह किस्म होता है, सूती वस्त्र ही होता है मलमल। फिर आपका क्वेश्चन नंबर बाईस है कि धन निष्कासन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था। तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा बी, यानी कि दादा भाई नौरोजी जो थे वही धन निष्कासन का सिद्धांत का प्रतिपादन किए थे। फिर आपका क्वेश्चन नंबर तेईस में पूछा जा रहा है निर्यात अतिरेक से क्या तात्पर्य है, यानी कि निर्यात अतिरेक से क्या तात्पर्य है, तो इसमें आपका ऑप्शन हो जाएगा सही बी, यानी कि आयात की तुलना में निर्यात अधिक होना, यानी कि जब आयात की तुलना में निर्यात अधिक होगा तभी यह मकसद काम कर पाएगा, यानी कि आप ऑप्शन इसमें बी को टिक कर लेंगे। फिर आपका क्वेश्चन नंबर 24 है कि औपनिवेशिक भारत में साक्षरता दर कितनी थी, यानी कि औपनिवेशिक भारत जो है इसमें साक्षरता दर पहले कितनी थी, तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा 16% से अधिक, यानी कि ऑप्शन डी को टिक कर लेंगे। फिर आपका क्वेश्चन नंबर 25 है कि भारत में सर्वप्रथम रेलगाड़ी किन दो स्थानों के बीच चली। एक क्वेश्चन जो है कि आपका पहले भी पूछा गया है, यह वी वी आई ही है समझ लीजिए कि इसमें देखिए पूछा जा रहा है कि भारत में सर्वप्रथम रेलगाड़ी किन दो स्थानों के बीच चली थी, तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा ए, यानी कि बम्बई एवं पुणे। आपका क्वेश्चन नंबर 26 है कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का आधार होता है, यानी कि पूंजीवादी जो अर्थव्यवस्था होता है इसका आधार क्या होता है, तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा ए, यानी कि निजी लाभ। आप इसमें ऑप्शन ए को टिक कर लेंगे। ए भी क्वेश्चन जो है कि पहले पूछा गया है, ए भी वीवीआई क्वेश्चन है। फिर आपका क्वेश्चन नंबर 27 है कि 1950 ईस्वी से उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी के बीच औद्योगिक क्षेत्र की संवृद्धि दर कितनी थी। ये क्वेश्चन भी आपका पहले पूछा गया है, तो इसमें देखिए आपका सही आंसर हो जाएगा 8% वार्षिक, यानी कि ऑप्शन बी को टिक कर लेंगे। फिर आपका क्वेश्चन नंबर 28 है कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में उसी वस्तु का उत्पादन होता है, यानी कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था जो है उसमें उसी वस्तु का उत्पादन होता है, तो वह कौन सा वस्तु है, तो इसमें जो है कि आपका सही आंसर हो जाएगा
क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का सही आंसर हो जाएगा डी, यानी कि इसमें से सभी जो आपका बाजार में जिसकी मांग हो ये भी सही होगा, जिसकी उत्पादन में लाभ होता है वो भी सही होगा, और विदेशों में जिसकी मांग हो ये भी सही होगा। आप इसमें ऑप्शन डी को सही कर लेंगे।
फिर आपका क्वेश्चन नंबर 29 है कि भारत की पंचवर्षीय योजना की कल्पना किस देश से ली गई है, यानी कि भारत की जो पंचवर्षीय योजना है यह किस वर्ष से ली गई है, तो यह क्वेश्चन जो किस वर्ष से ली गई थी, तो यह क्वेश्चन भी जो है कि पहले पूछा गया है, तो इसमें जो है कि आपका सही आंसर हो जाएगा रूस, यानी कि रूस जो है कि रूस से ही सबसे पहले पंचवर्षीय योजना का आयोजन किया गया था और वहीं से भी शुरुआत हुई थी। परिप्रेक्ष्यात्मक योजना में लक्ष्य को प्राप्त करना होता है, तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा डी, यानी कि 20 वर्षों में होता है। आप इसमें ऑप्शन डी को टिक कर लेंगे। फिर आपका क्वेश्चन नंबर 31 है कि स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात भारत में कितने किस योजना की शुरुआत हुई, यानी कि स्वतंत्रता जब प्राप्ति हुई थी उस समय किस योजना का जो है कि शुरुआत हुई थी। तो इसमें आपका सही Answer हो जाएगा क्वेश्चन नंबर इकतीस का सी, यानी कि पंचवर्षीय योजना जो है कि शुरुआत हुई थी। और एक क्वेश्चन जो है कि आपका वीवीआई है, ये क्वेश्चन पहले पूछा गया है, आप इसको याद ही रखेंगे। फिर आपका क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, ये भी वीवीआई है, ये भी पूछा गया है। तो इसमें पूछा जा रहा है कि जीडीपी की गणना में किस क्षेत्र के उत्पादन को शामिल किया जाता है। तो इसमें जो है कि आपका सही Answer हो जाएगा कि जो कृषि दिया हुआ है ए भी सही हो जाएगा, बी दिया हुआ है उद्योग ए भी सही है, सी भी सही है, यानी कि आप इसमें ऑप्शन डी को टिक कर लेंगे, इसमें से सभी आप ऑप्शन डी को टिक कर लेंगे। फिर आपका क्वेश्चन नंबर तैंतीस है कि भारत में हरित क्रांति का दूसरे चरण का काल माना जाता है। तो इसमें जो है कि आपका सही Answer हो जाएगा बी, यानी कि 1970 के दशक में मध्य से 1980 के दशक के मध्य तक। फिर आपका क्वेश्चन नंबर चौंतीस है कि औद्योगिक नीति 1956 के प्रस्ताव में उद्योगों को कितने वर्गों में विभाजित किया गया। तो इसमें आपका सही Answer हो जाएगा तीन वर्गों में, यानी कि सी ऑप्शन को टिक कर लेंगे। फिर आपका क्वेश्चन नंबर पैंतीस है कि विदेशी ऋण क्या है, जो विदेश का ऋण होता है, विदेश का कर्जा, यानी इसमें क्या है। तो इसमें जो है कि आपका सही Answer हो जाएगा सी, यानी कि विदेशी संस्थाओं से सरकार द्वारा लिया गया ऋण, यानी कि आप ऑप्शन सी को टिक कर लेंगे। फिर आपका क्वेश्चन नंबर छत्तीस है कि इस 1980 के दशक के अंत में उत्पन्न आर्थिक संकट से बचने के लिए भारत को आईएमएफ में से कितनी राशि ऋण के रूप में मिली थी। ये क्वेश्चन जो है कि मैं सटीक Answer नहीं बता पाऊंगा क्योंकि ये इसका Answer जो है कि कंफर्म हम ही नहीं है। तो एक क्वेश्चन का आप Answer जो है कि इसमें टिक कर लेंगे बी, यानी कि सात बिलियन डॉलर, और आप एक कंफर्म करके आप हमको जो है कि कमेंट करेंगे कि यह सही है कि नहीं, ठीक है। फिर आपका क्वेश्चन नंबर सैंतीस है कि नई आर्थिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे में कितने उद्योगों के लिए लाइसेंस की अनिवार्यता को जारी रखा गया। तो इसमें आपका सही Answer हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सैंतीस का डी, यानी कि आठ वर्गों में आप इसका लाइसेंस जो जारी रखा गया था आठ था, यानी कि लाइसेंस की अनिवार्यता कितनी थी, आठ थी। तो आप इसमें डी को टिक कर लेंगे। फिर आपका क्वेश्चन नंबर अड़तीस है कि H C L H C L technology किस प्रकार की कंपनी है? तो इसमें जो है कि आपका सही आंसर हो जाएगा डी, यानी कि आईटी कंपनी है। एच सी एल जो कंपनी है आईटी कंपनी है। आप इसमें डी को टिक कर लेंगे। फिर आपका क्वेश्चन नंबर उनचालीस है कि कंपनियों के द्वारा किसी बाहरी स्रोत से नियमित सेवाओं को प्राप्त करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा बी, यानी कि एक क्वेश्चन जो है कि ये भी क्वेश्चन मैं पूरा कंफर्म नहीं हूँ कि इसका आंसर क्या होगा, इसलिए मैं इसमें बी को अभी टिक करवा देता हूँ। आप इसका कंफर्म करके हमको कमेंट कर देंगे। आपका क्वेश्चन नंबर चालीस है जो कि पूछा हुआ है कि भारत में एलपीजी की नीति से लाभान्वित नहीं होने वाला एक क्षेत्रक है। तो एक क्वेश्चन भी हमको समझ में नहीं आया कि इसका आंसर क्या होगा। तो आप इस तीन ठे का जो कि क्वेश्चन नंबर छत्तीस, क्वेश्चन नंबर उनचालीस और क्वेश्चन नंबर चालीस का कंफर्म होके और हमको कमेंट कर देंगे कि क्या होगा। मैं इस टॉपिक पर फिर से वीडियो बना दूंगा। तो इस वीडियो में मैं इतना ही बताऊंगा।
मेरे इस चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो कर लेंगे, क्योंकि जितना भी मैं वी वी आई बताऊंगा यानी कि इम्पोर्टेंट वीडियो जो भी मैं डालूंगा वे आप तक आसानी से पहुंच सके और आपके एग्जाम में किसी प्रकार का दिक्कत ना हो। आप पहले से सब्सक्राइब कर लिए हैं तो मेरे इस वीडियो को लाइक कर देंगे। आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।